How to switch back and front camera while recording in iPhone. Yes guys, कैसे आप सभी जो है स्विच कर सकते हैं कैमरास को। फॉर एग्जांपल आप फ्रंट कैमरा से वीडियो शूट कर रहे हैं तो आप कैसे वाइल recording आप कैमरा जो है स्विच कर सकते हैं, बैक कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे इस तरीके से यूज़ कर रहा हूँ, इसको यहाँ पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो आप देख पाएंगे कि जो हमारी रिकॉर्डिंग है वो फ्रंट साइड से होने लग जाती है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके से हमारा जो कैमरा है वो बैक साइड भी वाइल रिकॉर्ड स्विच हो चुका है। यहाँ पे जो वीडियो है वो शूट हो रही है, मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ। तो इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि कैसे आप सभी जो है अपने iPhone से सेम टाइम अपने बोथ कैमरास को यूज़ कर सकते हो, फ्रंट भी एंड बैक भी, और एक ही वीडियो में आप सभी उसको स्विच कर पाएंगे। जैसा कि आपको पता है, यदि यार आप नॉर्मल कैमरा यूज़ करेंगे ना तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है कोई भी ऑप्शन। जैसे कि आप फॉर एग्जांपल इस तरीके से इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद अगर आप वीडियो शूट करते हैं तो यहाँ से आप देख पाएंगे कोई भी हमें ऑप्शन नहीं मिलती कि मैं यहाँ से स्विच कर लूँ, राइट। तो अब इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप इसको स्विच करेंगे। बिना किसी देरी के शुरू कर देते हैं इस वीडियो को। Alright guys, so while recording your video कैसे आप स्विच करेंगे कैमरास, तो इसके लिए आपको यहाँ पे जाना है। नॉर्मली अगर आप जाते हैं अपने iPhone के कैमरा एप्लीकेशन पे तो आपको ये फीचर नहीं मिलते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे एक एप्लीकेशन का इस्तेमाल करेंगे जो कि बिल्कुल फ्री है। एंड यहाँ पे आप सभी रेटिंग देख सकते हैं, 4.6 की रेटिंग है इस ऐप की, जिसका नाम है टाइम स्टैम्प्स कैमरा बेसिक। आप सभी चेकआउट करें, इसका जो साइज़ है बहुत ही लेस है, 26 मेगाबाइट ओनली। एंड यहाँ पे आप रेटिंग देख सकते हैं, 4.6 की रेटिंग है। इस ऐप को आप इंस्टॉल कर लें। अभी हम आपको बताएंगे कैसे इस ऐप की मदद से आप वाइल recording दोनों कैमरास को आप स्विच कर पाएंगे। तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार वॉच कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल पर आपको सिर्फ और सिर्फ iPhone से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती हैं। और अगर आपके iPhone में कोई भी इशू है, प्रॉब्लम है, तो प्लीज़ आप मुझे comment करके बता सकते हैं, या फिर आप ईमेल ड्रॉप कर दें विद स्क्रीनशॉट। ईमेल आईडी मेरी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल ही जाएगी। तो अभी आपको क्या करना है, इस तरीके से आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद आप इसको ओपन करें। ओपन करने के बाद इस तरीके से इसका इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आप परमिशन अलाउ कर दें और ये इस तरीके से और ओके कर दें। अब आपको यहाँ पे इसका जो है आपको दे देना है, अलाउ कर देनी परमिशन। देन यहाँ पे आप सभी देख पाएंगे इस तरीके से इसका इंटरफेस। बाकी और भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं इसके अंदर, फ्लैश लाइट और फिल्टर वगैरह, तो आप ये मत यूज़ करें, जस्ट नॉर्मली आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आपको फोटो देखने को मिल जाती है और इस तरीके से अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको जो है I think ये दोनों कैमरा एक साथ यूज़ करने के भी फीचर भी है इसके अंदर, वो मैं बाद में बता दूंगा। तो आपको वीडियो पे जाना है और वीडियो पे जाने के बाद आपको क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे थोड़ी सी एडवर्टाइजमेंट आती है और कुछ नहीं है, तो इसको आपने कर देना क्लिक। जैसे आप क्लिक कर देंगे यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे video recording चालू हो चुकी है और ये बैक साइड से रिकॉर्ड कर रहा है। और यहाँ पे थोड़ी सी हम ब्राइटनेस कर लेते हैं, क्वालिटी भी बढ़िया मिलेगी आपको। और यहाँ से आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आता है, इस पर आप क्लिक करें। जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपको आप ऊपर साइड जो है रिकॉर्ड करके दिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मैं iPhone 14 प्रो मैक्स से जो है वीडियो शूट कर रहा हूँ। ये देखते हैं एक साथ जो है वीडियो हमारी रुकी नहीं है, ना ही पॉज हुई है। और यहाँ पे जो है फ्रंट कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है वीडियो। अभी हम इसको बैक कर देते हैं और इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे आप जो है बैक साइड से रिकॉर्ड कर रहा है। तो अभी मैं इसको जो है वीडियो को पॉज कर देता हूँ, यानी कि कट कर देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पे अपना एक, एक बटन देखने को मिल जाता है, इसको आप लॉक वगैरह भी कर सकते हो। बट मुझे ये एप्लीकेशन का फीचर बहुत सही लगा, मैं इसको रोक देता हूँ वीडियो और कैमरा रोल में जाके दिखा देता हूँ, या फिर डायरेक्टली यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से प्ले करके भी दिखाएंगे हम, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे जो है ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, क्वालिटी भी बहुत सही है और ऐसा नहीं कि यहाँ पे क्वालिटी में आपको डाउनफॉल देखने को मिले, ऐसा कुछ भी नहीं है।
देखते हैं यहाँ पे जो क्वालिटी आपको बहुत ही सही देखने को मिलेगी और वाटर मार्क वगैरह भी आप हटा सकते हैं। और ये देखते हैं यहाँ पे एक सेम टाइम पे जो है वीडियो हमारा फ्रंट कैमरा भी शूट कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने किसी भी iPhone में वीडियो को शूट करेंगे और ये जो है आपको सभी वीडियोस इस तरीके से जाएंगे। तो I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। और इस एप्लीकेशन का आइकन देखने आप कोई भी पेड कोलेबोरेशन या फिर प्रमोशन नहीं इस ऐप की, जस्ट आप नॉर्मली अपनी नॉलेज के लिए या फिर कहने की यूसेज के लिए आप इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसको मैंने रिसेंटली फाइंड आउट किया था और मैं खुद इस ट्रिक को जानना चाहता था कि यार कैसे हम वीडियो को स्विच कर सकते हैं कैमरा को बाय रिकॉर्डिंग। तो I hope आपको ये पसंद आई होगी वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.